तो दोस्तों सिर्यों बात करने वाले Infosys Limited Company के बारे में और हम यहापर करेंगे Infosys का Weekly Analysis, कि अब Next Week के लिए कौंसे मुटन लेबल से हैं, जो हमें Infig अंदर ध्यान में रखने हैं, और उसके Accordingly यहाँ पर Targets क्या होने शिए हैं तो दोस्तों बात अगर हम करें, यहाँ पर अभी फिलाल के लिए Infosys की, तो इस Counter के अंदर हमें Throughout the Week, कई ना कई यहाँ पर जो है वो थोड़े से Rejections, थोड़ी सी Selling, गिरावटे देखने को मिले हैं, एक दिन Counter 3.5% तक डाउन था, 98 के Levels को Break करके Infosys जो है वो नीचे निकल रहा था, बट Overall, Weekly Closing जो है वो हमें Infi की 98 के उपर ही देखने को मिले है, that means Counter के अंदर अभी भी थोड़ी सी Strength बची हुई है, right, so next week में पहला Support रहेगा 1900, Resistance as it is है, 1950 से लेकर 1960 की Range, अगर इस Resistance को Break करके Stock उपर निकलता है, तो शायद से कोई हमें अच्छे कासे अप्मूज यह यहाँ पर देखने को मिल सकते है, कोई नए टागेट्स यहाँ पर बनेंगे, बट अगर मालो यहाँ पर Infi ने क्या कर दिया, 98 से लेकर 1880 के इस Zone को Break कर दिया, तो अच्छी कासी यहाँ पर हमें Profit Booking और उसके बाद Next Support 1880 का Test होगा, अगर वो भी Break हो गया, तो फिर उसके ब Next Support 1700 का भी Test हो सकता है,